है लो फ्रेंट जो मैं वीडियो मताने जा रहा हूँ लास्ट ट्रक्ट देखिए मैं स्टेप बाई बताऊंगा हैलो फ्रेंट आज मैं बताने जा रहा हूँ आपका बंक एकाउंट आधार कार्ट से लिंक है या नहीं आप चेक कर सकते हैं घर बेठे ऑनलाइन चलिए मैं बता रहा हूं सबसे पहले आप Chrome Browser खोलेंगे उसके बाद आप इसमें यू डी यू आई टी ये खोलना है ब्योसाइड आ गया इस पर क्लिक करना है ठीक है प्रेंट ये खुल रहा है कोई गियं गेत आथार काथ दे रहा है इसे अधार सर्विस पर जाना है अधार सर्विस पर जाकर हम पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद खुल रहा है देखें प्रेंट सब Свचेशा आ जैसे खुछ गया हर अब आएगा आपकोगोने लिजे आपको क्लिक करना है अधार लिंक एस्टेटस पर मैंने क्लिक कर दिया उसके बाद आएगा उसके बाद ऐसा इंटरफेस खुल कर आएगा मैं अधार अधार सर्विस चेक अधार बैंक येझत लिंक एस्टेटस तो आप सब्सक्र्स आप लिंक एस्टेटस पर क्लिक कारें ठीक है मयों ऑर भी बता दे रहां ऐसे आगया तो वहां पार आएगा आपका अधार नमबर क्लिक करें सब्सक्राइब moyenब बिलिंग में अपने नमबर डाला हूँ क्लिक करें गवा बता रहा रहा हूं अपना डाल के आपको लब अपना नमबर यह है क्या को के सुज़र नमबर हो गया अब इस दोर्य प्युच्य को बहु apparate डालेंगे हम उसके बाद यहां पर send OTP क्लिक करेंगे उसके बाद आएगा message OTP आएगा message okay friend देखिए मेरा OTP आगया है ठीक है 645844 इस पर क्लिक करने के बाद submit पर क्लिक करेंगे अब देखिए यहां पर लिख के आ रहा है माई अधार अधार सर्विस चेक यहां पर आगे आपका साइन का और आधार bank mapping has been done मेरा आधार नंबर यह डाला था bank linking status आ रहा है एक एक्टिव बता रहा है बैक linking date बता रहा है तेश चर्दु हजर बैंक इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक लिम्टेड ओके फ्रेंड देखिए अच्छा लगए तो लाइक और share करिए क्योंकि सबसे जरूरी बात है क्योंकि अब बैंक वाले क्या कर रहे हैं कि अब बंद कर रहे हैं जो भी अधार कार्ट से link नहीं है वो बंद कर रहे हैं आप जितने भी जल्दी हो आप link करा सकते हैं हुआ हुआ हुआ